डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर सीरीज़ में हम लोग Press Tool यानी प्रेस औजार के बारे में पढ़ेंगे। प्रेस को अगर हम डिफ़ाइन करें तो प्रेस जो होता है वो वास्तव में उस धातु प्ररूपण मशीनी औजार को कहते हैं जो यांत्रिक बल या दाब द्वारा धातु चादरों को काटने अथवा उन्हें अभीष्ट आकृति प्रदान करने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। प्रेसों द्वारा धातु चादर को वांछित आकृति में प्रारूपित करते समय छीलनों के पृथक्करण की आवश्यकता नहीं पड़ती है। प्रेस सिंपली क्या होता है कि इसका उपयोग मृदु इस्पात तथा अन्य डक्टाइल पदार्थों के शीत रूपण कोल्ड वर्किंग द्वारा एक समान यानी आइडेंटिकल भागों के विशाल उत्पादन यानी मास प्रोडक्शन को शीघ्रता से यथार्थता के साथ इकोनॉमिकली करने के लिए उपयोग में लाया जाता है। तो प्रेसों का उपयोग जो होता है वो अनेक उद्योगों में तथा उत्पाद में की एक बहुत बड़ी वाइड रेंज ऑफ प्रोडक्ट के लिए इस्तेमाल होता है। अगर हम इंग्लिश में इसे डिफाइन करें तो press in fact is a metal forming machine tool which is used to cut metal sheets और to transform in required shape with the help of mechanical force और प्रेशर। यानी हम Press Tool में हम मैकेनिकल फोर्स और प्रेशर के द्वारा, यांत्रिक बल और दाब के द्वारा किसी भी मेटल शीट पे अभिष्ट आकृति को हम प्राप्त कर सकते हैं। There is no need of removal of chips while metal sheets are transforming into required shape by press. जब भी हम प्रेस के द्वारा मेटल शीट को हम अपनी डिज़ायर्ड शेप में चेंज करते हैं, कन्वर्ट करते हैं, तो हमारे वहाँ पे चिप्स फॉर्मेशन की कोई गुंजाइश नहीं होती है, यानी वेस्टेज ऑफ मटेरियल बहुत ही कम होता है। अब हम बात करते हैं कि जो प्रेस का सामान्य विवरण है, जनरल डिस्क्रिप्शंस में इसकी प्रेस कौन-कौन से स्ट्रक्चर से मिल के बना होता है, उसका डिस्कशन हम करते हैं। तो सबसे पहला चीज़ है कि फ्रेम, फ्रेम, दूसरा है रैम या स्लाइड, तीसरा आधार या बेड, चौथा परिचालन यंत्रावली या ऑपरेटिंग मैकेनिज्म। फ्रेम जो होता है वो कास्ट आयरन का भारी ढांचा होता है, जिस, जिसको सारे प्रेस के सारे भार को, रैम के सारी जो है स्ट्रोक के जो है वाइब्रेशंस को और मशीनी स्ट्रक्चर के सभी चीज़ों को उसको वहन करना पड़ता है। इसलिए जो है कास्ट आयरन का ही जो है हम फ्रेम बनाते हैं कि वो वाइब्रेशन और शॉक को एब्जॉर्ब कर सके। दूसरा जो है स्लाइड तथा आधार बेड को ये सहारा प्रदान करता है, यानी जो हमारा फ्रेम है वो फ्रेम जो रैम और स्लाइड तथा आधार बेड को सहारा प्रदान करता है। एक प्रचाल परिचालन यंत्रावली है जो कि रैम का परिचालन रेखीय दिशा के रेखीय दिशा आधार के लंबवत करती है। रैम जो होता है उसका जो मूवमेंट होता है, उसका जो गति होता है, वो हमारा जो बेड है, जो हमारा फ्रेम है, उसके परपेंडिकुलरली लीनियरली करता है। लीनियरली मतलब रेखीय में, अप एंड डाउन, जैसे हम इसे कह सकते हैं कि वह रेसिप्रोकेटिंग मोशन करता है। प्रेस में जो समानतः प्रयोग किए जाने वाले जो टूल हैं, जो प्रेस मशीन में जो टूल्स यूज होते हैं, उसमें पंच और डाई होते हैं। ये दो इम्पॉर्टेंट टूल हैं Press Tool के, पंच और डाई। पंच और डाई जो होते हैं ये दोनों भाग एक यूनिट के रूप में कार्य करते हैं, एक एक साथ ये कार्य करते हैं और इस यूनिट को हम डाई समुच्चय कहते हैं, यानी डाई सेट कहते हैं। डाई समुच्चय वह भाग है जो प्रेस के रैम से जुड़ा होता है। डाई और पंच इन दोनों का जो सेट होता है वो रैम से जुड़ा होता है और ये प्रेस का वह भाग है जो रैम से जुड़ा रहता है और पंच कहलाता है, तथा जो भाग प्रेस के बेड से जुड़ा रहता है वो डाई कहलाता है। यानी रैम के रैम से जो पार्ट जुड़ा रहता है इस डाई सेट का वो पंच कहलाता है और जो बेड से जुड़ा रहता है वो डाई कहलाता है। डाई में एक छिद्र होता है जो पंच के साथ पूर्ण संरेखण कंप्लीट अलाइनमेंट में होता है, यानी डाई में जो छिद्र होता है उसके कंप्लीट एक सटीक अलाइनमेंट में हमारा पंच जो होता है, पंच की जो पोजीशनिंग होती है वो सटीक उसके संरेखण में होती है। क्रिया के अंतर्गत पंच डाई इसी छिद्र में प्रविष्ट होता है। जब बोलस्टर प्लेट का मुख इतना छोटा हो कि उसमें डाई को रैम के साथ पंच को बेड के साथ बांधा जाता है, उसमें से होकर तैयार जो हमारे उत्पाद हैं वो पार ना हो सके स्थिति में डाई और पंच सेट का पलट कर लगाया जाता है, अर्थात डाई और को रैम के साथ तथा पंच को बेड के साथ बाँध दिया जाता है ताकि हमारा वर्क पीस जो है वो बाहर ना जा सके। अब प्रेस कार्य संक्रिया में मुख्यतः दो हम वर्गों में बांट देते हैं। पहला जो हमारा वर्ग होता है वो होता है कर्तन संक्रिया और दूसरा जो हमारा वर्ग होता है वो होता है प्ररूपण संक्रिया यानी फॉर्मिंग ऑपरेशन। पहला कर्तन ऑपरेशन, कर्तन संक्रिया और दूसरा होता है प्ररूपण संक्रिया यानी फॉर्मिंग ऑपरेशन। तो कर्तन संक्रियाओं के अंतर्गत जो होता है कार्यखंड पर अपरूपण बल कार्य करते हैं तथा कटर कार्यखंड से पदार्थ को काटकर अलग कर देता है। जो कटिंग शियरिंग ऑपरेशन के अंतर्गत जो है हमारे निम्नलिखित जो है प्रोसेस आते हैं, जैसे ब्लैंकिंग ऑपरेशन है, पंचिंग ऑपरेशन है, नॉचिंग ऑपरेशन है, पृथक्करण ऑपरेशन है, ट्रिमिंग ऑपरेशन है, परफोरेटिंग मतलब लघु छिद्रण ऑपरेशन है, छीलन यानी सेविंग, जो अगर हमारा कोई वर्क पीस है उस पर कुछ इम्पोर्टेंट पार्ट्स के अलावा जो है कुछ उसमें अलग अनवांटेड पार्ट्स हैं तो उनको वहाँ से ट्रिम करके बाहर कर देना, स्लिटिंग, लांसिंग आदि।
तो हमारा जो ब्लैंकिंग और पंचिंग है इसको हम आगे अभी डिफाइन करेंगे, इन सारे प्रोसेसेस को हम आगे डिफाइन करेंगे कि ये प्रोसेसेस क्या होते हैं। तो ये सारे जो प्रोसेसेस हम लोगों ने देखे, ये कार्यखंड पे जो है जब शेयरिंग ऑपरेशन होता है तो शेयरिंग ऑपरेशन के अंतर्गत इतने सारे जो है प्रक्रम आते हैं, संक्रियाएँ आती हैं। अब दूसरा होता है प्ररूपण प्रोसेस, फॉर्मिंग ऑपरेशन, प्ररूपण संक्रियाएँ होती हैं। तो इसके अंतर्गत क्या होता है कि धातु का कर्तन नहीं होता है, बल्कि शेयरिंग ऑपरेशन में धातु का कर्तन होता है, लेकिन इसमें जो प्ररूपण संक्रिया है इसके अंतर्गत धातु का कर्तन नहीं होता है, बल्कि धातु पर तनन तथा संपीड़न दोनों प्रकार के प्रतिबल कार्य करते हैं। इसके अंतर्गत धातु पे क्या होता है कि स्ट्रेस प्रोड्यूस होता है, टेंसाइल और कंप्रेसिव तनन और संपीड़न दोनों प्रतिबल कार्य करते हैं तथा धातु का प्लास्टिक विरूपण उसकी प्रत्यास्था सीमा के चरम सामर्थ्य के मध्य कहीं होता है। जो प्ररूपण होता है, जो फॉर्मिंग होता है, जो उसका शेप चेंज होता है, वो शेप चेंज जो होता है वो प्रत्यास्था सीमा के अंतर्गत जो है अल्टीमेट स्ट्रेंथ के मध्य होता है। प्ररूपण संक्रिया में मुख्यतः बेंडिंग आता है, कर्षण यानी ड्राइंग आता है, निष्पीड़न यानी स्क्वीजिंग आता है। ये संक्रियाएँ जो हैं हमारे फॉर्मिंग ऑपरेशन में निहित होती हैं। प्रेस कार्य प्रक्रमों में एक एम एम से कम मोटाई वाली चादर से लेकर छः एम एम मोटाई तक की चादरों को बिना गर्म किए हम कर सकते हैं। प्रेस ऑपरेशन में जो कोल्ड वर्किंग होगा, जो शीत कार्य होगा, वो शीत कार्य के लिए जो हमारे पास जो प्रेस वर्क के लिए जो हमें स्पेसिफिकेशन है वर्कपीस का, वो ये है कि एक एम एम से कम मोटाई वाले चादरों से लेकर छः एम एम मोटाई तक के चादरों को हम बिना गर्म किए ही प्ररूपित करते हैं, परंतु इससे अधिक मोटाई की चादरों को संक्रिया से पहले गर्म करना पड़ता है। अधिकांश जो हमारे प्रेस वर्किंग प्रोसेस होते हैं उनको, उनसे प्राप्त जो हमारे प्रोडक्ट होते हैं, उनसे प्राप्त जो हमारे उत्पाद होते हैं, उनको फिर से कोई उस पर अलग संक्रिया करने की आवश्यकता नहीं होती है, कोई मशीनन संक्रिया की आवश्यकता नहीं होती है और इस प्रकार तैयार अंगों को सीधे ही मशीनों में असेंबल किया जा सकता है। प्रेस कार्य प्रयोग करने वाले उद्योग में टेलीफोन उद्योग इस्तेमाल करता है, वायुयान उद्योग इस्तेमाल करता है, ऑटोमोबाइल उद्योग में इस्तेमाल होता है, विद्युत सामग्री उत्पादन में इसका इस्तेमाल होता है, रेडियो टीवी उद्योग में इसके प्रयोग शामिल हैं। तो अब नेक्स्ट टॉपिक जो हमारा होगा कि जो प्रेस, अभी हम लोगों ने प्रेस के बारे में इंट्रोडक्शन पढ़ा कि प्रेस जो होता है उसमें कौन-कौन से टूल होते हैं, उसके बाद प्रेस में कौन-कौन सी संक्रियाएँ हम कर सकते हैं। जैसे प्रेस में दो टूल हमने देखा, एक पंच होता है और एक डाई होता है। पंच को रैम पे हम बांध देते हैं, डाई को बेड पे बांध देते हैं।
दूसरा हमने ये देखा कि जो हमारी संक्रियाएँ हैं Press Tool के द्वारा, उनको भी हमने दो मेजर पार्ट में बांटा। एक सीयरिंग ऑपरेशन होता है, उसके अंतर्गत बहुत सारी संक्रियाएँ होती हैं। दूसरा फॉर्मिंग ऑपरेशन, जिसके अंतर्गत भी बहुत सारी संक्रियाएँ होती हैं। अब हम बात करेंगे कि जब हम प्रेस को सेलेक्ट करेंगे, जब हम प्रेस को मैन्युफैक्चर करेंगे, तो हमारे प्रेस को सेलेक्ट करने के लिए कौन-कौन सी कंसिडरेशन है, उनसे चयन से संबंधित कौन-कौन से विचार हैं जो हम अपने माइंड में रखेंगे कि जब भी प्रेस की सिलेक्शन हम करें तो उसमें क्या-क्या फैक्टर्स सम्मिलित होंगे। तो पहला जो है, जब हम प्रेस का चयन करते हैं तो निम्न बिंदुओं पर विचार करते हैं। पहला जो है अवयव का पदार्थ, कंपोनेंट मटेरियल, कि किस मटेरियल पर हमें प्रेस ऑपरेशन करना है, किस मटेरियल पर प्रेस वर्किंग करनी है। प्रेस किए जाने वाले अवयव का पदार्थ प्रेसों तथा उनके उपकरणों के चयन को प्रभावित करता है। जो भी हमारा टाई और पंच है उनको वो प्रभावित करता है। इसलिए हम सबसे पहले ये चुनाव करते हैं कि जिस पे हमारा प्रेस ऑपरेशन किया जाना है वो प्रेस ऑपरेशन हमारा उसके मटेरियल क्या है। फिर जो है कुछ धातुएँ तथा मिश्र धातुएँ जैसे मैग्नीशियम, मिश्र धातुएँ, बेरिलियम तथा कुछ रिफ्रैक्टिव धातुओं को प्रक्रम से पूर्व गर्म करना पड़ता है। यानी जो हमारे कुछ हार्ड मटेरियल्स हैं जो कि जिनका प्रेस ऑपरेशन कोल्ड वर्किंग से नहीं हो सकता है, तो वैसे प्रोसेस को हम करने के लिए क्या करेंगे कि हम उनको हॉट वर्किंग करते हैं, उनको गर्म करेंगे। तो पहला फैक्टर हमने ये डिस्कस कर दिया कि जो कंपोनेंट ऑफ मटेरियल है वो कैसा होगा। अगर हार्ड मटेरियल है तो उसे हमें पूर्व में गर्म करना होगा। दूसरा जो है हमारा ज्योमेट्री ऑफ कंपोनेंट की अवयव की ज्यामिति क्या है। तो अवयव का आकार तथा आकृति की जटिलता, complexity of the product shape, complexity of the shape, उसकी प्रोसेसिंग की निम्न अवस्थाओं को निर्धारित करता है जो प्रेस के चयन को प्रभावित करते हैं। जैसे हमारा जो जिस तरीके का हमारा ज्यामितीय आकार होगा उसी तरीके के हमें टूल का आकार करना पड़ेगा, टूल साइजिंग करनी पड़ेगी। स्लाइड तथा ब्लोस्टर सरफेस एरिया जिस पे हमें वर्क पीस को रखना है उसके जो एरिया को हमें डिफाइन करना पड़ेगा। स्ट्रोक की जो है बंद ऊंचाई, स्ट्रोक लेंथ को हमें डिसाइड करना पड़ेगा। फिर जो सस्पेंशन बिंदुओं की संख्या है उसे हमें डिसाइड करना पड़ेगा। वांछित प्रेस टनेज तथा एनर्जी, कितना प्रेस की क्षमता है तथा उसमें कितना एनर्जी की ज़रूरत पड़ेगी, ये हमें डिफाइन करना पड़ेगा। उसके बाद जो है अवयव की यथार्थता तथा उसकी इंटरचेंजेबिलिटी क्या है। तो सबसे इम्पोर्टेंट है कि जब हम प्रोडक्ट की एक्यूरेसी की बात करेंगे तो प्रेस चयन को ये कैसे प्रभावित करेगा। अगर आपको हाई एक्यूरेसी का चाहिए तो आपको उसी तरीके से प्रेस ऑपरेशन के डाई और पंच को सेलेक्ट करना पड़ेगा, उसको बनाना पड़ेगा। इसके साथ ही यह प्रेस तथा सहायक उपकरणों की परिशुद्धता की कोटि को भी प्रभावित करता है, जैसे रैचेट, लीवर्स इत्यादि विशाल उत्पादित व्यय को की सूक्ष्म ब्लैंकिंग ब्लैंकिंग जो होती है वो उपयुक्त प्रेस के चयन को प्रभावित करती है, जो हमारे प्रेस सिलेक्शन है उसकी प्रभावित करती है। चौथा है हमारा प्रोसेस जो है, प्रक्रम कौन सा है। प्रक्रम की आवश्यकताएँ जैसे डिफॉर्मेशन का मान, amount of speed, contact time, tool wear, ये सारे जो फैक्टर्स हैं वो भी हमारे प्रेस सिलेक्शन को प्रभावित करते हैं। पांचवा जो है वो क्वालिटी मतलब गुणवत्ता, तो प्रोडक्शन रेट तथा प्रति नग लागत का विश्लेषण कॉस्ट पर एनालिसिस प्रेस चयन को प्रभावित करता है। यूनिट कॉस्ट की एक पर्टिकुलर जो हमारा एक नग की जो लागत आएगी वो भी हमारे प्रेस सिलेक्शन को जो है प्रभावित करता है। अब बात करते हैं कि हमारी जो सुरक्षा है, प्रेस चालन को सिलेक्ट करते समय सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट हमारी सुरक्षा की भी आती है कि जो हमारी सुरक्षा है वो सुरक्षा जो है ऑपरेटर की सुरक्षा किस तरीके से होनी चाहिए और हमारी जो ऑपरेटर का जो सुरक्षा है वो विचारणीय होना चाहिए, क्योंकि विचारणीय अगर नहीं होगा तो ऑपरेटर को कार्य करते समय वो हो सकता है कि उसे आघात पहुँच जाए। उपरोक्त के अतिरिक्त जो भी हम इम्पोर्टेंट जो फैक्टर्स हम प्रेस सिलेक्शन के लिए हमने पढ़ा, उसके अतिरिक्त जो है हमारे पास कुछ और बिंदु हैं प्रेस चयन को प्रभावित करते हैं। उसमें डाई का आकार और उनकी किस्म यानी size of size and type of the die. फिर दूसरा है शीट ब्लैंक का आकार, जो हमारा शीट ब्लैंक है उसका आकार क्या है, जो हमारा शीट जिस पे हम जो है प्रेस ऑपरेशन करेंगे उसका आकार क्या है। फिर रिक्वायर्ड लेंथ ऑफ स्ट्रोक, आघात की जो लंबाई है वो क्या है। फिर जो है हमारा अभिष्ट कार्य संपन्न करने हेतु आवश्यक दाब, जो हमारा वर्क है, जो हमारा स्पेसिफाइड कार्य है उसको जो है संपन्न करने के लिए कितना प्रेशर की ज़रूरत पड़ती है। फिर जो है हमारा आघात की तली से ऊपर तक की दूरी जहाँ पर सर्वप्रथम दाब पड़ता है वो दूरी कितनी है। फिर जो है हमारा ब्लैंक होल्डर तथा रिंकल्स अटैचमेंट के कारण अन्य अतिरिक्त दबाव की आवश्यकता, जो भी उसके सपोर्टिंग टूल्स हैं उनको भी वर्कआउट करने के लिए जो हमारे प्रेशर की ज़रूरत पड़ती है वो। फिर जो है धातु ब्लैंक के प्रेस में प्रभरित फीड करने की विधि एवं प्रभरण की दिशा, कि जो हमारा फीड करने का प्रेस में जो हम फीड देंगे उसकी दिशा क्या है और वो किस तरीके से हम फीड देंगे। अब हम बात करेंगे जो नेक्स्ट टॉपिक है, ये हम लोगों ने देखा कि ये सारे फैक्टर्स को ध्यान में रखते हुए हम क्या करते हैं कि प्रेस को, प्रेस का चयन करते हैं, Press Tool का चयन करते हैं, सिलेक्शन करते हैं। नेक्स्ट जो है टॉपिक ये है कि जो हमारा Press Tool डिज़ाइन है, जब हम Press Tool को बनाते हैं तो हमारा Press Tool को हम कौन-कौन से फैक्टर्स ऐसे होते हैं जो उनको प्रभावित करते हैं, जो उनको जो है अफेक्ट करते हैं। तो factors affecting press tool design, तो सबसे इम्पॉर्टेंट जो पार्ट है वो है शक्ति स्रोत, पावर सोर्स क्या है कि प्रेस को चलाने के लिए हमें कौन-कौन से पावर सोर्स चाहिए। सबसे पहला फैक्टर जो अफेक्ट करेगा हमारे प्रेस को वो ये है कि आपका जो प्रेस है वो हस्तचलित होगा, यानी मैनुअल उसे हम चलाएँगे हैंडल के द्वारा, या हम उसे यांत्रिक ऊर्जा पे चलाएँगे मोटर के सहारे, या हम उसे द्रविक प्रेस से चलाएँगे, द्रविक एनर्जी, हाइड्रोलिक एनर्जी को प्रेशराइज करके चलाएँगे। तो सबसे पहले हम source of energy to be used in press, उस पर हम बात करते हैं। फिर जो है हमारा अपेक्षित प्रयोजन, तो शक्ति प्रेसों का प्रयोग विभिन्न क्रियाओं के लिए किया जाता है। दूसरा जो है कि किस पर्पस के लिए हमें जो है प्रेस का टूल डिज़ाइन करना है वो डिपेंड करता है। जैसे कि आप ये देख सकते हैं कि जैसे हमें छिद्रण कार्य के लिए करना है, कि कर्षण कार्य के लिए करना है, कि क्वाइनिंग कार्य के लिए करना है। अतः प्रेस को उसी के अनुसार जिस प्रोसेस को हमें करना है, जिस प्रोसेस के लिए हमें प्रेस का इस्तेमाल करना है, उसी के अनुसार जो है हम डिज़ाइन करते हैं। जैसे छिद्रण, कर्षण, कर्षण, छिद्रण प्रेस, कर्षण प्रेस, इस तरह की अलग-अलग जो हमारे इम्पॉर्टेंट ऑपरेशंस हैं, जिस ऑपरेशंस के लिए हमें यूज करना है उसी ऑपरेशंस के लिए हम जो है स्पेसिफाइड प्रेस को उसके लिए टूल डिज़ाइन करते हैं। फिर जो नेक्स्ट आता है शक्ति पारेषण की विधि, यानी यांत्रिक प्रेसों में शक्ति का संचार विद्युत मोटर से फ्लाई व्हील या गियर तक होता है, फ्लाई व्हील या गियर तक होता है। अगर हम शक्ति पारेषण की विधि की बात करें कि what are the method of transmitting power, क्योंकि हमारे पास तीन तरीके के पावर आ जाएँगे, हस्तचलित, यांत्रिक और द्रविक। तो इन तीनों तरफ जो पावर हैं उनको, तो शक्ति पारेषण में जो हमारी विधित होती, जो विधि होती है उसमें हम विद्युत मोटर से फ्लाई व्हील या गियर तक दे सकते हैं, जहाँ से गति का प्रेषण विभिन्न अंगों को होता है। हस्तचलित प्रेसों में शक्ति का प्रेषण स्क्रू अथवा रैक और पिनियन के माध्यम से होता है। जो मैनुअल हमारे प्रेस होते हैं उस मैनुअल प्रेस में जो हम पावर की सप्लाई करते हैं वो पावर का सप्लाई जो होता है वो रैक और पिनियन के माध्यम से होता है। चौथा होता है जो फ्रेम डिज़ाइन, यानी प्रेसों के फ्रेम के डिज़ाइन अनेक किस्म तथा साइज के होते हैं। जैसे एकल फ्रेम हो गया जो लाइट वेट के लिए है, उसमें हम सिंगल फ्रेम का यूज कर सकते हैं, दोहरा फ्रेम का यूज कर सकते हैं, वह उदर प्रेस का यूज कर सकते हैं या इंक्लाइंड फ्रेम का हम यूज कर सकते हैं। रैम की संख्या के आधार पर भी हम प्रेस के टूल को डिज़ाइन करते हैं कि रैम की संख्या कितनी कितने प्रकार की होगी प्रेस पे, तो एकल होगी कि दोहरी होगी कि ट्रिपल होगी। एकल मतलब सिंगल, दोहरी मतलब डबल, तिहरी मतलब ट्रिपल एक्शन प्रेस। तो वो डिपेंड करेगा कि किस तरीके की आपका प्रोडक्शन है, किस तरीके का आपका वर्क पीस है। प्रेस की फिर क्षमता की हम बात करेंगे कि कितने टन का वर्क पीस को वो प्रेस जो है आ, उसके लिए कितना प्रेशर अप्लाई कर सकता है या नहीं कर सकता है।
तो प्रेस की क्षमता को हम टन भार में व्यक्त करते हैं, जैसे पाँच टन क्षमता या दस टन क्षमता, इस तरीके की हम बात करते हैं। फिर जो होता है, अब तो हम लोगों ने दो चीज़ें ये देख ली कि प्रेस का चयन हम किन किन फैक्टर्स को ध्यान में रख के करेंगे और Press Tool का डिज़ाइन जो है हम किन किन फैक्टर्स को ध्यान में करेंगे। अब हम बात करते हैं कि प्रेस का आकार और उसकी विशिष्टियाँ क्या है। What is the size and specification of a press. जैसे अगर एग्जाम्पल की हम बात करें तो सीधे अगर हम मोबाइल फ़ोन ख़रीदने जाते हैं तो हम मोबाइल फ़ोन की साइज़ देखते हैं, उसकी स्पेसिफिकेशंस देखते हैं कि उसमें कितने एम एम का कैमरा है, कितना जो है स्पेस है, मेमोरी कितना है, बैटरी का कितना पावर है, ये सारी चीज़ें हम विशिष्टियाँ उसकी देखते हैं, स्पेसिफिकेशन हम देखते हैं। या हम कोई कार भी ख़रीदने जाते हैं तो हम उसकी विशिष्टियाँ देखते हैं, स्पेसिफिकेशन देखते हैं कि उसकी लंबाई कितनी है, चौड़ाई कितनी है, उसका माइलेज कितना है, उसका एसी क्या है, उसकी सीटिंग कैपेसिटी क्या है। तो सेम उसी तरीके से जब हम प्रेस की बात करते हैं तो हम प्रेस में कौन-कौन से फैक्टर्स पे हम बात करते हैं। तो प्रेस को उस अधिकतम दाबक बल द्वारा व्यक्त किया जाता है, मतलब वह मैक्सिमम प्रेशराइजिंग फोर्स के द्वारा, प्रेसिंग फोर्स द्वारा व्यक्त किया जाता है जो उस रैम ब्लैक ब्लैंक कार्यखंड पर डाल सकता हो, जो उस रैम, जो उस प्रेस का रैम ब्लैंक कार्यखंड पर डाल सकता हो, यानी the maximum pressure which is going to be applied by the ram on the work piece, उसी को हम कहते हैं कि वो प्रेस कितने टन का है, वो अधिकतम बल प्रेस का टनेज कहलाता है, क्योंकि वह टनों में व्यक्त की जाती है। जो भी प्रेस की हमारी क्षमता है उसे हम टनों में व्यक्त करते हैं, ठीक है। अब जैसे इसमें क्या है कि बल का अधिकतम मान यानी यांत्रिक जो प्रेस होते हैं, मैकेनिकल जो हमारे प्रेस होते हैं, उन मैकेनिकल प्रेस में पाँच टन से चार हज़ार टन तक हो सकता है। यांत्रिक प्रेस में हमारे जो अधिकतम मान होंगे वो पाँच टन से चार हज़ार टन तक हो सकते हैं। द्रव चलित जो प्रेसेज होती हैं, जो हाइड्रोलिक प्रेसेज होती हैं, उसमें यह मान पचास हज़ार टन तक हो सकती है तथा प्रेस के आकार के साथ इसकी अन्य महत्वपूर्ण विशिष्टियाँ भी बताई जानी चाहिए जो निम्नलिखित हैं। ये तो हमने बताया कि प्रेस का जो कैपेसिटी है वो मैकेनिकल प्रेस का जो है वो पाँच हज़ार पाँच टन से चार हज़ार टन तक होता है और हाइड्रोलिक प्रेस का जो कैपेसिटी है वो पचास हज़ार टन तक होता है। यानी अगर हम कंपेयर करें तो जो हाइड्रोलिक प्रेस है वो ज़्यादा पावरफुल है in comparison to the mechanical press. अब हम बात करते हैं कि आघात की लंबाई भी एक डिपेंड करता है स्पेसिफिकेशन में कि लेंथ ऑफ स्ट्रोक क्या है। तो आघात की लंबाई रैम द्वारा तय की गई वह दूरी है जो रैम की चरम उच्चतम स्थिति तथा चरम न्यूनतम स्थिति के बीच रैम तय करता है। सिंपल सा एग्जांपल है, जैसे हम देखते हैं कि इंटरनल कंबसन इंजन में जो है पिस्टन सिलेंडर के अंदर मूव करता है, तो उसमें दो चीज़ें होती हैं, एक टॉप डेड सेंटर होता है, एक बॉटम डेड सेंटर होता है। यानी पिस्टन का मूवमेंट ऊपर की तरफ टॉप डेड सेंटर तक जाता है और नीचे की तरफ बॉटम डेड सेंटर तक जाता है। सेम उसी तरीके से हमारा जो रैम है वो ऊपर की तरफ जो है वो अपना मैक्सिमम ऊपर की तरफ एक एक्सट्रीम अपर पोजीशन पे जाता है और नीचे भी एक लोअर पोजीशन पे आता है। तो इन दोनों के बीच में जो तय की गई दूरी होती है वही लेंथ ऑफ स्ट्रोक होता है। तो वो भी डिपेंड करता है कि जो हमारे वर्क पीस के साइज़ हैं उन पे डिपेंड करता है। रैम की चाल की स्पीड ऑफ रैम क्या है, रैम के प्रति मिनट आघात ही रैम की चाल होती है कि एक मिनट में वो कितना आघात करता है वही जो है रैम की स्पीड होती है, जो पाँच से पाँच सौ आघात प्रति मिनट स्ट्रोक पर हो सकते हैं। यानी इसकी जो रेंज है, जो ऑप्टिमम रेंज जो रिसर्च जो इसकी डेटा है उसके बेस पे हमने ये कहा कि पाँच आघात से लेके पाँच सौ आघात प्रति मिनट तक जो है रैम की गति हो सकती है। वो डिपेंड करता है उसकी विशेषताओं पे। फिर जो है हमारा प्रेस की विशिष्टियाँ करने के लिए इसकी बीमा को भी बताना चाहिए। बेड का कुल सतह क्षेत्रफल, total surface area of the bed, उसी पे हम वर्क पीस को रख के, डाई को रख के कार्य करना है। तो उसको प्रेस की विशिष्टियाँ बताने के लिए उसे बेड के कुल सतह क्षेत्रफल को भी हमें बताना पड़ता है। मतलब जितने सारे फैक्टर्स हैं जो एक प्रेस को डिफाइन करते हैं उन सारे फैक्टर्स को हम क्या करेंगे, उन सभी फैक्टर्स को हम स्पेसिफाई कर देंगे। फिर बंद ऊंचाई यानी शट हाइट क्या है, शट हाइट की अगर हम बात करें तो रैम की चरम न्यूनतम स्थिति, एक्सट्रीम लोअर पोजीशन जो रैम की होती है तथा रैम तथा बेड के मध्य अवकाश जो गैप होता है वही प्रेस की बंद ऊंचाई कही जाती है। प्रेस के लिए भी यह एक महत्वपूर्ण स्पेसिफिकेशन है। अब हम बात करेंगे कि जो हमारा प्रेसिंग या स्टैंपिंग है, स्टैंपिंग मतलब जो हम प्रेस द्वारा निर्मित किए गए किसी अंग को प्रेसिंग या हम स्टैंपिंग कहते हैं। यानी जो हमारा प्रेस है और उसमें सबसे पहला जो हमारा संक्रिया है वो ये संक्रिया होगा कि किसी भी अंग का प्रेसिंग या स्टैंपिंग हम वह कहेंगे, जैसे वो यदि तैयार अंग चपटा है तो वह स्टैंपिंग कहलाएगा, यदि वह कोई विशिष्ट आकार उसे दिया गया है तो वो प्रेसिंग कहलाएगा। दूसरा ऑपरेशन है जो है ब्लैंकिंग ऑपरेशन है। तो धातु चादर से एक चपटे टुकड़े को कर्तन अथवा पंचिंग द्वारा वांछित आकार तथा साइज में काटने की क्रिया को हम ब्लैंकिंग कहते हैं। मतलब कोई भी धातु चादर है उसमें से हम एक वाशर टाइप का कोई टुकड़ा काटते हैं या कर्तन करते हैं या पंच करके हम निकालते हैं, तो ये क्रिया जो है हमारी ब्लैंकिंग कहलाती है। यानी जो शीट में से काटा गया जो टुकड़ा होगा वो हमारा ब्लैंकिंग कहलाएगा और ब्लैंकिंग द्वारा काटे गए टुकड़े को हम ब्लैंक कहेंगे। ब्लैंक से वांछित आकार की परिष्कृत वस्तु तैयार की जाती है, फिनिश्ड ऑब्जेक्ट तैयार करते हैं। हमने पहले भी ये डिस्कस किया था कि जो हमारा ब्लैंकिंग ऑपरेशन है, जो हमारा प्रेस फॉर्मिंग ऑपरेशन है, इस प्रेस फॉर्मिंग ऑपरेशन में हमें जो वस्तु प्राप्त होती है उसकी फिर पुनः मशीनिंग करने की आवश्यकता नहीं होती है। तो ब्लैंकिंग ऑपरेशन से प्राप्त जो हमारे ब्लैंक होते हैं, जो टुकड़े प्राप्त होते हैं, उन टुकड़ों को हम देखते हैं कि वो फिनिश्ड रहते हैं। जैसे सिक्के तथा वाशर का जो मैन्युफैक्चरिंग होता है वो ब्लैंकिंग ऑपरेशन से ही किया जाता है।
तीसरा जो है बेधन। बेधन जो होता है वो उसको हम इंग्लिश में पियर्सिंग ऑपरेशन कहते हैं। तो बेधन और ब्लैंकिंग में भी हम कॉन्सेप्ट में डिफरेंस आपको बताएँगे। बेधन क्या होता है कि ब्लैंक में किसी भी आकृति का छिद्र करने की क्रिया को हम बेधन कहते हैं। जो भी आपका सर सीट है, उस सीट में अगर आप कोई छिद्र करते हैं तो उसे हम बेधन कहते हैं। बेधन क्या होता है? क्रिया धातु चादर से ब्लैंक को काटने से पहले अथवा बाद में की जाती है। अब बेंडिंग ऑपरेशन की अगर हम बात करें तो ब्लैंक को एक या अधिक मोड़ देकर उसे कर्व अथवा नुकीले किनारे को निर्मित करने की जो हमारी विधि होगी वो हमारी कहलाती है बेंडिंग ऑपरेशन। अब का जब फॉर्मिंग ऑपरेशन की हम बात करेंगे तो कार्यखंडों में जब मोड़ों की संख्या एक से अधिक हो या जटिल हो तो मोड़ों को एक निर्मित करने की क्रिया को हम फार्मिंग ऑपरेशन कहते हैं। जैसे हम प्लेन प्लेनिशिंग की बात करें तो कार्यखंड की चपटी डाई तथा पंच के बीच रखकर चपटा करने की जो क्रिया होती है वो हम, उसे हम प्लेनिशिंग करते हैं। अब कार्यखंड में जो है हमारी जो चपटी कार्यखंड होती है, उस चपटी कार्यखंड की बात अगर हम करें तो चपटी कार्यखंड में क्या होता है कि डाई तथा पंच के बीच में कार्यखंड को रखा जाता है तथा उसे चपटा करके क्रिया की, चपटा करने की जो क्रिया होती है वो प्लेनिशिंग कहलाती है। धातु चादर की सलवटें जो होती हैं, रिंकल्स होती हैं, या बार आदि को हटाने का जो बर्स होते हैं उसमें उसको हटाने की जो हमारी क्रिया होती है, या कभी-कभी जो है मोटाई कम करने की जो हमारी क्रिया होती है वो हमारी क्या कहलाती है, चौरसीकरण या प्लेनिशिंग कहलाती है। फिर हमारी जो अगली प्रोसेस है वो होती है स्वेजन। कि स्वेजिंग क्या कहलाती है। स्वेजन का अर्थ है किसी कार्यखंड के एक भाग को पतला करना या दबाना, स्क्वेसिंग करना या कभी-कभी स्थूलन या अपसेटिंग करना। इन ये सब प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, स्वेजन कहते हैं, यानी स्वेजिंग। फिर उभारन या एम्बॉसिंग, तो पतली धातु चादर पर आकर्षक डिजाइन वाली नक्काशी बनाने की जो क्रिया होती है वो उभारन होती है या एम्बॉसिंग कहलाती है। नक्काशी की आकृति चादर के दोनों तरफ दिखाई पड़ती है। जो बाहर की तरफ उभरा हुआ जो भाग है वो हम क्या कहते हैं, उसे एम्बॉसिंग कहते हैं। कर्षण या ड्राइंग, डिश जैसे आकृति वाले कप एक ही पीस से निर्मित करने की क्रिया को हम कर्षण कहते हैं या ड्राइंग कहते हैं। फिर हमारा मुद्रण या अतप्त प्रेसिंग, क्वाइनिंग और कोल्ड प्रेसिंग। मुद्रण का अर्थ है मोटी धातु चादर पर एक ही तरफ आकृतियों का निर्माण करना, जैसे उदाहरण के लिए सिक्के, मेडल्स। तप्त प्रेसिंग जो होती है, हॉट प्रेसिंग जो होती है वो होती है ठंडी अवस्था में मुद्रण के लिए अधिक शक्ति की आवश्यकता होती है। डाइयों पर दाब को कम करने के लिए कभी-कभी कार्य को गर्म करना पड़ता है। धातु के प्रवाह को आसान बनाने के लिए कार्य को पर्याप्त रूप से गर्म कर लेते हैं।
इससे ही तप्त प्रेसिंग यानी हॉट प्रेसिंग कहते हैं। यह क्रिया फ्रोजन के समान ही होती है। जो हॉट प्रेसिंग होती है वो हमारी फ्रोजन के ही समान होती है। फिर हम बात करते हैं पंचिंग। पंच तथा डाई द्वारा धातु चादर में गोल छिद्र बनाना, निर्मित करने की क्रिया को हम पंचिंग कहते हैं। यानी पंच द्वारा जो है हम किसी भी धातु चादर में गोल छिद्र का निर्माण कर सकते हैं। पंचिंग क्रिया के अंतर्गत छिद्र से जो पदार्थ कटकर अलग होता है वह व्यर्थ पदार्थ होता है, यानी वेस्ट मटेरियल होता है, और शेष बचा हुआ छिद्र युक्त जो भाग होता है वो अभिष्ट उत्पाद होता है। तो जैसे चित्र को अगर हम वर्णित करें तो देखिए ब्लैंकिंग और पंचिंग में क्या अंतर है कि जो हमारा वर्कपीस है उस मेटल शीट से काटा गया टुकड़ा अगर हमारा इस्तेमाल में लाया जा रहा है, उसे अगर हम इस्तेमाल कर रहे हैं तो वो हमारा ब्लैंकिंग ऑपरेशन है, यानी मेटल शीट से प्राप्त किया गया टुकड़ा ब्लैंकिंग ब्लैंक कहलाता है और वो ब्लैंक को प्राप्त करने की जो क्रिया होती है वो ब्लैंकिंग कहलाती है। लेकिन पंचिंग ऑपरेशन क्या है कि अगर आपका मेटल शीट है, धातु चादर है और उस धातु चादर में जो है आपने धातु चादर में कोई छिद्र बनाया पंच के माध्यम से, तो वो क्या कहलाता है, पंचिंग कहलाता है। अब उसके बाद जो नेक्स्ट प्रोसेस है जो हमारा, वो है लघु छिद्रण या जाली बनाना, परफोरेटिंग, इंग्लिश में हम उसे कहते हैं परफोरेटिंग। तो लघु छिद्रण या जाली बनाना भी जो है भेदन जैसा ही अपरूपण संक्रिया है, भेदन जैसा ही सियरिंग ऑपरेशन है, जिसका प्रयोग धातु चादरों अथवा ब्लैंकों में पंच तथा डाई की मदद से छोटे छोटे छिद्र अधिक संख्या में तथा आसपास बनाए जाते हैं। जैसे आपको अगर जाली बनाना हो या चलनी का एग्जाम्पल हम ले लें तो चलनी बनाने की जो संक्रिया होती है वो परफोरेटिंग के अंतर्गत आएगी कि वो परफोरेटिंग प्रोसेस है। फिर हमारा जो होता है इसमें कि ये छिद्र एक समान एक साइज के होते हैं। जैसे उदाहरण के लिए स्कूटर में प्रयोग किए जाने वाले फिल्टर जाली की जो संक्रिया है या किसी भी ऑटोमोबाइल में जो हम फिल्टर जाली का इस्तेमाल करते हैं, वो जो प्रोसेस होती है वो लघु छिद्रण होती है, यानी परफोरेटिंग होती है। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट जो प्रोसेस है वो है नॉचिंग। तो नॉचिंग प्रक्रम जो होता है वो यह धातु चादर, धातु ब्लैंक या पट्टी की कोर से अभिष्ट आकृति में धातु के टुकड़े काटकर अलग करने की संक्रिया होती है। यानी धातु चादर से जब हम मेटालिक ब्लैंक या स्ट्रिप या कोर की आकृति में धातु के टुकड़े काटकर अलग कर लें तो वो नोचिंग कहलाती है। फिर बात आती है अगली जो प्रोसेस है प्रेस ऑपरेशन में, वो है ट्रिमिंग। तो ट्रिमिंग क्या होती है कि इस क्रिया के अंतर्गत ट्रिमिंग जो क्रिया है उस ट्रिमिंग क्रिया के अंतर्गत हम क्या करते हैं कि जो हमारा ड्रॉन सेल्स हैं, कर्षित कोसें हैं, उनकी परिधि तथा ढले या स्वेजिक भागों के पृष्ठों से अतिरिक्त तथा जो अनावश्यक धातु हैं उनको अनियमित प्रोफाइल तथा टेढ़े मेढ़े किनारों को काट कर पृथक किया जाता है। जैसे कास्टिंग से प्राप्त हुआ कोई आकृति है तो उस आकृति को जो है उसका टेढ़ा मेढ़ा जो आकृति है उसको जो है हम काट कर अलग कर देते हैं, उसको हम पृथक कर देते हैं। फिर जो अगला प्रोसेस आता है वो है बर्निशिंग, यानी जो बर्निशिंग के पहले भी हमने देखा कि सेविंग जो प्रोसेस है, तो सेविंग प्रोसेस में हमने देखा कि जो बाद के छिले हुए किनारे जो सेव्ड एज होते हैं, जैसे आपने जो कास्टिंग से प्राप्त हुए टेढ़े मेढ़े जो आकृति है उसको काट के आपने सीधा कर दिया, लेकिन सीधा करने के बाद उसको जो उसकी जो किनारे हैं उन किनारों की फिनिशिंग करने की जो प्रक्रिया होती है, चिकना बनाने की जो विधि होती है, वो बर्निशिंग कहलाती है। फिर अगली प्रोसेस आती है लांसिंग। तो लांसिंग एक ऐसी संक्रिया है जिसके अंतर्गत धातु चादर की थोड़ी लंबाई तक जो है काट कर उसे कटे हुए भाग को नीचे की तरफ मोड़ दिया जाता है। यानी जो हमारा कटा हुआ भाग है उसको अगर हम डाउनवर्ड फोल्ड कर देते हैं तो वो क्या कहलाता है, लांसिंग कहलाता है। स्लिटिंग यानी चादरी धातु की लंबाई के अनुदिश एक सीधी रेखा में किए जाने वाले कर्तन को स्लिटिंग कहते हैं। यानी जो हमारे एक जो धातु चादर है उसको उसको लीनियरली अगर आप पृथक कर रहे हैं, कर्तन कर रहे हैं, तो उसको दो पार्ट में अलग कर रहे हैं, तो वो क्या कहलाती है, स्लिटिंग ऑपरेशन कहलाती है। नेक्स्ट जो लास्ट प्रोसेस है जो प्रेस फॉर्मिंग ऑपरेशन प्रेस के अंदर आती है, वो आती है कर्लिंग, कुंडलन जिसे हम हिंदी में कहते हैं। तो कुंडलन वह संक्रिया है, वह बंकन संक्रिया है जिसका प्रयोग किसी अवयव यानी कंपोनेंट की कोरों को छल्ले के रूप में मोड़ने के लिए किया जाता है। इससे कोरें मजबूत हो जाती हैं तथा उसकी सतह चिकनी भी हो जाती है। अब हम बात करेंगे जो नेक्स्ट हमारा टॉपिक है, ये तो हमने प्रेस फॉर्मिंग ऑपरेशन की बात की कि कौन-कौन सी संक्रियाएँ हम प्रेस के द्वारा कर सकते हैं, लेकिन अब जो हम बात करेंगे वो है क्लासिफिकेशन ऑफ प्रेसेस, प्रेसों का जो वर्गीकरण है। तो प्रेसों के वर्गीकरण की अगर हम बात करें तो उसमें सबसे पहला आता है कि हम कौन से, किस आधार पे हम प्रेस का क्लासिफिकेशन यानी वर्गीकरण करेंगे। तो जो सबसे पहला हमारा आधार है वो है शक्ति स्रोत के आधार पर, यानी on the basis of sources of power, कि जो सोर्स के आधार पे, पावर सोर्स के आधार पे जो हमारा प्रेस है वो है दस्ती प्रेस यानी हैंड प्रेस या बॉल प्रेस या फ्लाई प्रेस। ये तीन प्रेस जो हैं वो मैनुअली चलते हैं, हमारे हस्त द्वारा चलते हैं, यानी दस्ती प्रेस, बाल प्रेस और फ्लाई प्रेस। और शक्ति प्रेस दूसरा, यानी पावर से जो चलेगा, जो मैकेनिकल पावर, हाइड्रोलिक पावर या इलेक्ट्रिकल पावर, जिस पावर से चले वो पावर प्रेस आता है। तो शक्ति प्रयुक्त किए जाने वाले के अनुसार हम दो प्रकार के हम जो है प्रेस को बांट दिया, दस्ती प्रेस यानी हैंड प्रेस, बॉल प्रेस यानी और फ्लाई प्रेस यानी शक्ति प्रेस। दूसरा जो है शक्ति प्रेस। दूसरा जो है फ्रेम के डिज़ाइन के आधार पर on the basis of the design of frames पहला जो है गैप फ्रेम प्रेस, अंतराल फ्रेम प्रेस होता है। दूसरा जो होता है वो झुकावदार फ्रेम प्रेस होता है। तीसरा जो होता है वो सीधा या ऊर्ध्व पार्श्व प्रेस होता है, साइड स्ट्रेट साइड प्रेस होता है। फिर जो है नेक्स्ट हमारा है चालन यंत्रावली के आधार पर on the basis of driving system press can be divided. Press को हम बांट सकते हैं क्रैंक एवं संयोजन दंड चालन यंत्रावली युक्त प्रेस, यानी वह प्रेस जिस प्रेस में जो है हमारा क्रैंक हो, यानी कनेक्टिंग रड हो, क्रैंक हो और उसके जो है असेंबली से हमारा प्रेस कार्य कर रहा हो, रैम का मोशन हो रहा हो, तो वो क्रैंक एवं संयोजन दंड यंत्रावली युक्त प्रेस कहलाता है। कैम चलित प्रेस जो है वो कैम ड्रिवन प्रेस, अगर उस प्रेस में जो है रैम की मूवमेंट के लिए हमने कैम का अगर इस्तेमाल किया है तो वो कैम ड्रिवन प्रेस हो जाता है। अगर प्रेस में हमने इसेंट्रिक ड्राइव मैकेनिज्म लगा रखा है, उत्केंद्रित चालन यंत्रावली लगा रखा है, तो उसे हम उत्केंद्रित चालन यंत्रावली युक्त प्रेस कहेंगे। फिर जो है नकल जोड़ चालन यंत्रावली प्रेस हैविंग नकल जोड़ ज्वाइंट ड्राइव मैकेनिज्म, टॉगल चालन यंत्रावली युक्त press, press having toggle drive mechanism. फिर रैक तथा पिनियन चालन यंत्रावली युक्त प्रेस, अगर रैक एंड पिनियन के माध्यम से वो चल रहा है तो रैक एंड पिनियन चालन यंत्रावली प्रेस हो जाएगा। फिर जो नेक्स्ट है वो द्रव चलित प्रेस यानी हाइड्रोलिक प्रेस। फिर जो नेक्स्ट जो कैटेगराइजेशन है वो है on the basis of number of ram, कि रैम की संख्या के आधार पे पहला जो है सिंगल एक्शन प्रेस यानी एकल क्रिया प्रेस हो गया, दूसरा हो गया वो द्विक्रिया प्रेस यानी डबल एक्शन प्रेस हो गया, और तीसरा है वो त्रिक्रिया प्रेस यानी ट्रिपल एक्शन प्रेस हो गया। तो ये तीन तरीके के जो प्रेस होते हैं वो नंबर ऑफ रैम के आधार पे होते हैं और उनकी जो वर्किंग है और वर्किंग कैपेसिटी के आधार पे हम नंबर ऑफ प्रेस अपने जो है प्रेस में लगा सकते हैं। पांचवा जो है शक्ति पारेषण की विधि के आधार पे, on the basis of the method of power transmission, कि हम पावर ट्रांसमिट कैसे करेंगे उस विधि पर। प्रत्येक चालन प्रेस यानी डायरेक्ट ड्राइव सिस्टम, और दूसरा है बिना गियर यानी गतिपालक पहिया चालन प्रेस, अनगियर्ड और flywheel driven press, drive press, ये है हमारा जो है। और तीसरा एकल गियर चालन प्रेस यानी सिंगल गियर ड्राइव प्रेस, और दूसरा द्विगियर द्विगियर चालन प्रेस यानी डबल गियर जो है ड्राइव प्रेस होता है। फिर है प्रयुक्त क्रैंकशाफ्ट की संख्या के आधार पे यानी on the basis of the number of crankshaft used, कौन कौन से क्रैंकशाफ्ट, कितने नंबर ऑफ क्रैंकशाफ्ट हम यूज करेंगे उसके आधार पे हमारे प्रेस जो होते हैं वो होता है एकल क्रैंक प्रेस यानी सिंगल क्रैंक प्रेस होता है, और दूसरा द्वि क्रैंक प्रेस यानी डबल क्रैंक प्रेस होता है। अब हम बात करेंगे कि चालक गियरों की संख्या के आधार पर on the basis of the number of driving gears, कौन कौन से ड्राइविंग गियर्स की कितनी संख्या है उसके बेसिस पे अगर हम बात करें तो पहला होता है हमारा single driving drive press, twin drive press और क्वाड्रपल ड्राइव प्रेस।
एकल चालन प्रेस, द्विचालन प्रेस, चार चालन प्रेस। ये हमारे गियर के नंबर्स के आधार पे है। फिर छठवां जो है वो प्रयुक्त क्रैंक शाफ्टों की संख्या के आधार पे, on the basis of the crank shaft used. तो एकल क्रैंक शाफ्ट और द्वि क्रैंक शाफ्ट, सिंगल क्रैंक शाफ्ट और डबल क्रैंक शाफ्ट के आधार पे हम कहते हैं। फिर आठवां है किए जाने वाले कार्य की किस्म के आधार पे, on the basis of the type of work to be done. कौन से types of work to be done जो है वो हम कर सकते हैं। तो इसमें आ सकता है अपरूपण प्रेस यानी शियरिंग प्रेस, बंकन प्रेस यानी बेंडिंग प्रेस, कर्षण प्रेस यानी ड्राइंग प्रेस और स्क्यूजिंग प्रेस यानी निष्पीड़न प्रेस। तो ये सारे प्रेस जो हमारे होते हैं ये हमारे कैस टाइप का वर्क करना है उस वर्क के आधार पे हम करते हैं। अब हम पहली जो हम बात करते हैं कि शक्ति स्रोत के आधार पे, on the basis of source of power, कि कौन सा हमारा प्रेस जो होता है वो पहला जो सबसे पहला हमने प्रेस देखा था वो हमने देखा था कि दस्ती प्रेस यानी हैंड प्रेस, बॉल प्रेस या फ्लाई प्रेस जो मैनुअल था। तो यह एक हस्त हस्त प्रचलित एवं सरलतम प्रेस है। दस्ती प्रेस दो प्रकार की हो सकती हैं, एकल प्रास लेटरल दस्ती प्रेस या द्विप्रास दस्ती प्रेस। जैसे देखिए चित्र में हमने देखा कि बॉल प्रेस दोनों साइड बॉल लगे हैं, ये हत्था है, हत्थे को जैसे हम मूव कर रहे हैं वो नीचे की तरफ जो है इस पंच को डाई पर जो है भार अप्लाई करता है, दाब अप्लाई करता है। तो हस्तचलित प्रेस जो होता है वो कम क्षमता वाला होता है, यानी आधा टन से लेकर दस टन तक के परास में उपलब्ध होता है। इसकी जो स्पैन होती है, जो हम हस्त प्रेस का जो स्पैन इस्तेमाल करते हैं वो स्पैन जो होता है वो 0.5 टन से लेकर 10 टन तक हो सकता है। ऐसी प्रेसें जो हमारी।